हेलो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे b.a 6th semester का हिस्ट्री का क्वेश्चन पेपर और सिलेबस में है मॉडर्न वर्ल्ड। ये 2017 से लेकर june 2022 तक का जो सिलेबस है अब तक, तब तक का ये क्वेश्चन पेपर है, यानी कई बच्चों के रीअपियर वाले भी होते हैं, तो तब से लेकर अब तक ये लिख रखा है ना, फॉर बैच 2017 एंड ऑनवर्ड्स। देखते हैं इसमें कौन-कौन से क्वेश्चंस आए हुए हैं। यूनिवर्सिटी है ये C D L U, 80 marks का है, 3 आवर्स इसका टाइम दिया गया है। हिंदी और इंग्लिश दोनों में एक क्वेश्चन पेपर आया हुआ है। There are total 11 questions in this question paper, 11 हैं और अटेम्प्ट एनी 5 वाला जो है, attempt 5 questions of them. 1 question from each part is compulsory, each question is of, uh, 16 marks. Solving the map is compulsory, map वाला जो क्वेश्चन है वो कंपलसरी है। बाकी जो स्टूडेंट्स हैं वो, अ, जैसे एक यूनिट में से 3 क्वेश्चन दे रखे हैं तो कोई एक उनमें से कर सकता है, लेकिन मैप वाला जो है वो कंपलसरी है। फर्स्ट जो I think Hindi वाला हम देख लेते हैं, जो हिंदी का वर्जन है वो वाला। फर्स्ट क्वेश्चन है, साम्राज्यवाद से आप क्या समझते हैं, इसके प्रसार के कारणों का उल्लेख कीजिए। भाग एक में ही है, यूनिट यानी जैसे इस यूनिट में 3 दिए हैं तो हमें कोई एक करना है। 1776 की अमेरिकी क्रांति के कारणों का विस्तार से वर्णन कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमेरिकी गृह युद्ध के प्रमुख कारणों और परिणामों का विवरण दीजिए। इन तीन में से हमें कोई एक करना था। क्वेश्चन नंबर 4 है, प्रथम विश्व युद्ध के कारणों का विस्तार से वर्णन कीजिए। वर्साय की संधि का मूल्यांकन कीजिए। और क्वेश्चन नंबर 6 है, 1911 की चीनी क्रांति के कारणों का वर्णन कीजिए। 7 का क्वेश्चन है, जर्मनी में नाजीवाद के उत्थान के कारणों का वर्णन कीजिए। दूसरे विश्व युद्ध के कारणों का विस्तार से वर्णन कीजिए। और 9 का है, संयुक्त राष्ट्र संघ की उत्पत्ति के कारण, उद्देश्यों और सिद्धांतों का वर्णन कीजिए। मानचित्र वाला क्वेश्चन दिया हुआ है जो कंपलसरी है। दिए गए विश्व के मानचित्र पर प्रथम विश्व युद्ध के ध्रुवीकरण को दर्शाते हुए व्याख्यात्मक टिप्पणी लिखिए। दिए गए अफ्रीका के मानचित्र पर 19वीं और 20वीं शताब्दी में हुए साम्राज्यवाद विरोधी आंदोलन को दर्शाते हुए व्याख्यात्मक टिप्पणी लिखिए। इसमें वो, वो, अ, स्थान लिखने हैं, देश लिखने हैं जो प्रथम विश्व युद्ध के ध्रुव माने जाते थे, केंद्र माने जाते थे, और उनके ऊपर एक व्याख्यात्मक टिप्पणी भी लिखनी है जो जो आपने मैप में लिखा है उससे संबंधित। और जो दूसरा है, 19वीं और 20वीं शताब्दी में अफ्रीका में साम्राज्यवादी विरोधी आंदोलन कई जगहों पर हुए होंगे और वहाँ पर वो स्थान दर्शाने हैं और उनके साथ साथ उनके ऊपर एक टिप्पणी भी लिखनी है। उसके बाद शुरू होता है भाग पांचवा, निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं तीन के तीन प्रश्नों के संक्षिप्त उत्तर दीजिए। प्रत्येक प्रश्न के दो अंक हैं। साम्राज्यवाद शब्द अंग्रेजी भाषा के किस शब्द से निकला है? दूसरा है, कोलंबस ने अमेरिका को क्या नाम दिया? नेक्स्ट है, पनामा घोषणा कब की गई? प्रथम बाल्कन युद्ध कब हुआ? प्रथम विश्व युद्ध के बाद आयोजित पेरिस शांति सम्मेलन में कितने देशों के प्रतिनिधियों ने भाग लिया? प्रथम अफीम युद्ध किन किन देशों के बीच में हुआ था? बै का जो पार्ट है, निम्नलिखित बहुविकल्पीय प्रश्नों के सही उत्तर का चयन कीजिए। जेम्स द्वितीय की मृत्यु निम्नलिखित में से किस देश में हुई थी? पाँच दे रखे हैं, ऑप्शन टाइप है ये, इनमें से हमें देश बताना है। अफ्रीकी देशों का नाम रोडेशिया निम्नलिखित में से किसके नाम पर रखा गया था? नेक्स्ट है, वाशिंगटन सम्मेलन निम्नलिखित में से किस वर्ष आयोजित हुआ? चीन के संपर्क में आने वाला निम्नलिखित में से पहला यूरोपीय देश कौन सा है? मुसोलिनी ने राष्ट्र संघ की सदस्यता से निम्नलिखित में से किस वर्ष त्यागपत्र दे दिया? तो पांच ऑप्शन टाइप थे, उसके बाद कुछ है मिलान वाले। निम्नलिखित का सही मिलान कीजिए। लिंकन का राष्ट्रपति बनना, प्रथम विश्व युद्ध की समाप्ति, आर्थिक मंदी का आरंभ, चर्चिल, वाइमर गणराज्य। तो ये सब चीज़ें दे रखी हैं, इसमें हमें उचित मिलान करना था। तो ये था स्टूडेंट्स आपका 6th सेमेस्टर का history question paper. सेकंड सेमेस्टर और फोर्थ सेमेस्टर के स्टूडेंट से भी रिक्वेस्ट है कि वो भी प्लीज़ अपने क्वेश्चन पेपर ज़रूर शेयर करें। 6th sem के लगभग सभी स्टूडेंट्स ने अपने क्वेश्चन पेपर शेयर किए हैं, लगभग सभी यूनिवर्सिटी के ने। और इकोनॉमिक्स का पेपर अगर किसी स्टूडेंट के पास है तो प्लीज़ ज़रूर शेयर करें, क्योंकि स्टूडेंट्स को उसकी ज़रूरत है।